जय भीम साथियों, मैं हूँ आर कुमार और आप देख रहे हैं लाइव बुद्धा न्यूज। Bihar में एक विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना है 12 अप्रैल को। बोचहा विधानसभा, जो कि सुरक्षित सीट है, मुजफ्फरपुर जिला में पड़ता है यह। उस विधानसभा पर कैंडिडेट का है लूटामारी हो रहा है। हम आपको ऐसा क्यों कह रहे हैं? दरअसल पूरा मामला हम आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं आज। इसी मुद्दे पर हमारे साथ हमारे सहयोगी एसपी कुमार राव जी हैं। हम दोनों मिलकर इस जो विधानसभा का चुनाव हो रहा है, उपचुनाव हो रहा है, उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। दरअसल हो क्या रहा है कि एनडीए में वीआईपी था, उस जगह पे जो पूर्व में जो विधायक थे मुसाफिर पासवान, जिनका निधन हो गया, जिस वजह से वहाँ पे उपचुनाव हो रहा है, वीआईपी चाह रहा था कि उनके बेटे अमर पासवान को वहाँ से चुनाव लड़वाएँ, लेकिन बीजेपी ने अपना कैंडिडेट का नाम जारी कर दिया, बेबी कुमारी को। बीजेपी मुकेश सहनी को पीठ में छुरा घोंपते हुए अपना कैंडिडेट का जो है नाम जारी कर दिए हैं। अब मुकेश सहनी जो कि मुसाफिर पासवान के बेटा है अमर पासवान, उसको चुनाव लड़वाने वाले थे, तो तेजस्वी यादव ने वहां पर जाकर के खेल कर दिया। तेजस्वी यादव ने खेल क्या किया है कि मुसाफिर पासवान को बेटे को वीआईपी से इस्तीफा दिलाकर वो राष्ट्रीय जनता दल में शामिल करवाएं और तेजस्वी यादव अपना कैंडिडेट घोषित कर दिए। तो ये लूटामारी हो रहा। और मुकेश सहनी फिर क्या किए, मुकेश सहनी रमई राम जो कि बोचहा विधानसभा से आठ बार विधायक रह चुके हैं राष्ट्रीय जनता दल के, उनकी बेटी को वह वहाँ से प्रत्याशी घोषित कर दिए। मुकेश सहनी ने दिमाग लगाया, उसने <coughs> सोचा कि अगर तेजस्वी यादव हमारे कैंडिडेट को छीन लेते हैं, छीन लिए हैं, तो हम भी कहीं ना कहीं राजद में सेंध लगाने का है जो कि प्रयास किए और उन्होंने सफल भी हुआ। डॉक्टर गीता को जो वहाँ से प्रत्याशी घोषित किए, उनका पिता जो है बोचहा विधानसभा से आठ बार विधायक रह चुके हैं। अब ये तो हो गया इन लोगों का लूटामारी का। अब आते हैं भीम आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी का, जो दोनों में गठबंधन होने वाला था। तेजस्वी यादव नहीं सुधरेंगे, अखिलेश यादव भी नहीं सुधरे, तेजस्वी यादव भी नहीं सुधरे। अब ये लोग मुख्यमंत्री का सपना सपना ही रह जाएगा दोनों का। इसी मुद्दे पर हम दोनों चर्चा करने वाले हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी हैं जी, बताइए क्या हो रहा है ये?
लाइव उधर देखने वाले सभी दर्शकों को पहले मेरी तरफ से जय भीम। देखिए, तेजस्वी यादव अगर सपना देख रहे हैं कि हम मुख्यमंत्री Bihar के बन जाएंगे, तो उनको मुख्यमंत्री न बनने में जो सहयोग करेगा वो दलित वोट्स है। क्योंकि एक उनके पास बहुत, मैं हम लोग पिछले बार पिछले वीडियो में भी हम लोग चर्चा किए थे कि अगर तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनना है और उनको साफ सुथरा राजनीति करता है, करना है, सामाजिक न्याय के बेस पर राजनीति करना है, तो दलितों को भागीदारी उनको देना पड़ेगा। और जो उपचुनाव है उसमें भीम आर्मी के टिकट देकर अपना सामाजिक न्याय का जो ढांचा है, स्ट्रक्चर है, उनको बनाना पड़ेगा अपने बाप के जैसा। लेकिन इसमें भी ये सफल नहीं हुए। इनको जो भी मिसगाइड कर रहा है, हम तो कहेंगे कि मिसगाइड कर रहा है, मिसगाइड कर दिया। नंबर वन। नंबर टू, अभी जो हो रहा है एमएलसी का जो चुनाव होने वाला है, उसमें भी जो दलित वोट है उनको ना ही के बराबर मिलने वाला है कि एक नम, एक तो पहले बात ये तो टिकट नहीं दिए हैं एक दलित का, और दूसरी बात कहेंगे कि दलित हमको वोट दे, किस बे किस बेस पे वोट देगा दलित उनको? हमको तो समझ ही में नहीं रहा कि ये राजनीति कर रहे हैं कि खिलवाड़ कर रहे हैं। राजनीति इनको समझ में नहीं आ रहा है कि जानबूझ के इग्नोर कर रहे हैं, पता नहीं चल रहा है कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं। अभी इलेक्शन जो हुआ यूपी में, आप देखिए लिए उनका जो मुख्यमंत्री अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बनने चले थे, मुक्की खा के गिर पड़े क्योंकि वो चंद्रशेखर आज़ाद रावण को साइड कर दिए। अभी ये इनको, इनके पास तेजस्वी यादव के पास मौका था कि अच्छे खासा भीम आर्मी के कैंडिडेट उतार के सामाजिक न्याय के जो ढांचा है उसको मजबूत करे, तभी ये अप, अपना कैंडिडेट उतार दिए और अपना कैंडिडेट उतार दिए तो अभी देखिएगा क्या होने वाला है।
देखिए, तेजस्वी यादव जी 2020 विधानसभा में दलितों को इग्नोर किए। अभी चर्चाएँ हो रही थी, हम इसी अपने ही चैनल पे हम बताए थे कि राजद और आज़ाद समाज पार्टी का गठबंधन होने वाला है, चूँकि जो वहाँ Bihar के प्रदेश अध्यक्ष हैं जौहर आज़ाद, वो तेजस्वी यादव से मुलाकात किए और वो इस बात का घोषणा भी किए थे कि प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दोनों का जो उपचुनाव हो रहा है उस पर गठबंधन होगा। और ये मतलब आशंका जताया जा रहा था कि आज़ाद समाज पार्टी का जो है कैंडिडेट वहाँ पे चुनाव लड़ेगा महागठबंधन की ओर से, लेकिन हुआ क्या, कांग्रेस भी प्रत्याशी का नाम जारी करने वाली है और तेजस्वी यादव ने है जो कि अपना अलग कैंडिडेट जारी कर दिया राष्ट्रीय जनता दल का। तो अब ये गठबंधन जो होना था ये गठबंधन खत्म हो गया, साफ पता चल गया है, अब ये गठबंधन नहीं होगा। तो तेजस्वी यादव जो है ये जो है कहीं ना कहीं दलितों को है इग्नोर कर रहे हैं। सुरक्षित सीट है, उनको लग रहा है कि सुरक्षित सीट है, चुनाव लड़वा देंगे तो ठीक है भाई चुनाव लड़वाइए, वहाँ तो लड़ेगा तो कोई दलित ही, किसी को भी आप चुनाव लड़वाइए। लेकिन ये जो राजनीति हो रहा है कहीं ना कहीं दलितों को इग्नोर किया जा रहा है, दलित पार्टी को इग्नोर किया जा रहा है, जो लोग संघर्ष कर रहे हैं उसको इग्नोर कर किया जा रहा है। तो तेजस्वी यादव इस जो Bihar की राजनीति में जो मुख्यमंत्री का जो सपना पाले बैठे हैं, ये सफल अब लगता है कि नहीं होने वाला है। क्योंकि अगर उनकी भागीदारी आप नहीं दीजिएगा, उनके समाज के पार्टी को भागीदारी नहीं दीजिएगा, तो दलित समाज अब मूर्ख नहीं रहा है, अब वो जाग चुका है। तेजस्वी यादव जो उनके पिता लालू यादव जो राजनीति करते थे, दलित पिछड़ों को लेकर कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव से ये नहीं हो रहा है और यही वजह है कि वो राजनीति में सफल नहीं हो पाएंगे, नेता प्रतिपक्ष ही बने रहेंगे। हो सकता है आने वाला समय में कांग्रेस की तरह इनका भी हाल हो और राजद भी समाप्त हो Bihar से, चूँकि राजद Bihar से आगे बढ़ा नहीं है, एक सीट झारखंड में है, इससे कुछ होने वाला नहीं है, राष्ट्रीय पार्टी नहीं बना है राजद। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जय भीम, जय भारत। बोचहां विधानसभा का जो उपचुनाव हो रहा वहाँ का हम आपको न्यूज़ बताते रहेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर यह वीडियो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप यह वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और वीडियो शेयर ज़रूर करें। अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दें।